हमारे साथ खास बातचीत के लिए मौजूद है AU स्मॉल फाइनेंस बैंक के MD and CEO Sanjay Agarwal. Sir, सबसे पहले मैं आपसे शुरुआत यही करना चाहूँगा, जो आपकी पूंजी जुटाने की चर्चाएं चल रही है, तो कितनी पूंजी आप जुटाने का प्लान कर रहे हैं, उसका मोड क्या होगा और कब तक वो प्रक्रिया हो जाएगी?
देखिए, कैपिटल हमेशा एक बैंक की एक मेन, मतलब बैंक में चाहिए होती है कैपिटल हमेशा। सो वो एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है जो हम हर दो साल में करना चाहेंगे। सो अभी तो हमने बहुत ज़्यादा सोचा नहीं है, लेकिन प्रोसेस जारी है और आपको पता है कि कैसे मार्केट की कंडीशन है, सब कुछ है। सो उसको देखते हुए प्लान करेंगे। बट हमारी कैपिटल एडिक्वेसी अभी नॉर्थ ऑफ ट्वेंटी परसेंट है।
हम्म, हम्म, काफ़ी अच्छी है।
सो काफ़ी अच्छी है, तो ऐसी कोई इमीडिएट दरकार नहीं है, लेकिन आपको पता है कि एक अच्छी बैलेंस शीट के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छे स्ट्रांग दिखने के लिए इसकी रिक्वायरमेंट हमेशा रहती है। सो जैसे जैसे टाइम बताए आपको बताते बताते जाएंगे।
जी सर, मतलब चर्चा है कि क्यूआईपी के जरिए जुटा सकते हैं, तो क्या मोड रहेगा?
नहीं, आई थिंक सारा ओपन है टू बी वेरी ऑनेस्ट कि क्यूआईपी हो सकता है, प्रेफरेंस शेयर भी हो सकता है।
हाँ।
बट आई थिंक पॉइंट ये है कि हमें कब रेस करना है, मार्केट कंडीशन कैसी हैं, कौन से लोग इंटरेस्टेड होंगे, बिकॉज बैंक की जर्नी जो होती है वो मतलब ईजी नहीं होती है ना, राइट?
हम्म, हम्म।
वो थोड़ी लॉन्ग टर्म होती है। सो हमारी भी इच्छा है कि एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हमारे साथ जुड़ें। और आपने पिछले भी देखा होगा कि हम तमेसेक से लेके आए थे दो हज़ार अठारह में, फिर हमने हमारी जो एयू हाउसिंग में थोड़ा सा बेचा था, लास्ट ईयर क्यूआईपी लेके आए थे।
हम्म। दो हज़ार उन्नीस में भी।
तो ये मिक्स हो सकता है। सो वो बैंकर और जैसे जैसे वक्त होगा वैसे डिसाइड करेंगे।
सर। अ, सर, अब ये देखिए, आप क्रेडिट कार्ड पे काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव जा रहे हैं, आपने एक नया ये कॉर लॉन्च किया है लिट, ये तो क्या जो आपका कोर कारोबार था उससे थोड़ा प्रोडक्ट मिक्स शिफ्ट कर रहे हैं और आपको लग रहा है कि ये इसमें ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है तो उस तरफ बढ़ रहे हैं?
देखिए, हमारा कारोबार तो जब हम बैंक बने तभी बदल गया था, राइट?
हाँ, या।
तो आज की तारीख में यदि आप गौर से देखेंगे तो डिपॉजिटर जो होते हैं वही बैंक के मालिक होते हैं और उन्हीं को उन्हीं की वजह से बैंक बनते हैं, राइट? तो जब डिपॉजिटर आता है तो उसको होलसम प्रोडक्ट चाहिए होता है।
हम्म।
वो खाली ये नहीं बोलता कि खाली आप मुझे अच्छा रेट दे दो या अच्छा लॉकर दे दो, राइट? तो हमको लगता है कि जब हमने जब हम क्रेडिट जब हम डिपॉजिटर का एक्विजिशन करने गए तो उसने बहुत सवाल पूछा कि अच्छा डेबिट कार्ड चाहिए आपसे, अच्छा क्रेडिट कार्ड चाहिए आपसे, अच्छा पर्सनल लोन चाहिए। तो ये जो भी आप बात कर रहे हैं, ये सारा जो हम काम कर रहे हैं, चाहे वो पीएल दिख रहा हो, चाहे आपको क्रेडिट कार्ड दिख रहा हो, चाहे क्यूआर कोड दिख रहा हो, वो एक डिपॉजिटर की मन में विश्वास डालना कि एयू के पास सारे प्रोडक्ट हैं, राइट? ये उस उस कड़ी के अंदर एक पार्ट होता है।
हम्म, हम्म।
दूसरा क्या होता है, जब क्रेडिट कार्ड है वो एक इटसेल्फ एक नॉट नॉर्मल प्रोडक्ट नहीं है, एक थोड़ा ग्लैमर प्रोडक्ट है। हर आदमी को अपनी जेब में क्रेडिट कार्ड चाहिए होता है क्योंकि एक लाइन होती है वो। तो इसमें हम बहुत एग्रेसिव नहीं जा रहे हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। हम लोग अभी पिछले एक साल से हुआ है इसको लॉन्च किए हुए और करीब हमने सवा दो लाख क्रेडिट कार्ड ही दिए हैं और उसमें भी करीब पचास परसेंट क्रेडिट कार्ड हमने एग्जिस्टिंग कस्टमर को दिए हैं हमारे, राइट?
हम्म।
और टीयर टू और वहाँ जो जगह थी जहाँ पे पहले पॉस होते ही नहीं थे, पिछले चार पाँच सालों में जब से डिजिटाइजेशन हुआ है ना, तब से काफ़ी पॉस मशीन पहुंची वहाँ पे, तो वहाँ पे बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट आ रही है।
हम्म। हम्म।
तो हमको लगता है कि इंडिया में क्रेडिट कार्ड मार्केट अभी इतना इवॉल्व ही नहीं हुआ है, इतना बड़ा ही नहीं है जितनी उसकी जितनी पोटेंशियल है, राइट? हमारे पास खाली छः से सात करोड़ कार्ड कार्ड हैं, राइट? सो मुझे लगता है यहाँ से हम काफ़ी सेंसेबल जाएंगे।
काफ़ी मैनेज करेंगे उसको और एग्रेसिव तो बिल्कुल ही नहीं है, राइट।
सर, आप कह रहे हैं कि बहुत पोटेंशियल है और एक अभी रिजर्व बैंक की तरफ से ऐलान किया गया यूपीआई को क्रेडिट कार्ड से लॉन्च करना, तो वो कितना बड़ा गेम चेंजर मान रहे हैं, क्योंकि आप मौके देख रहे हैं इसमें?
आई थिंक ये तो बहुत बड़ा मेरे हिसाब से ट्रांसफॉर्मेशनल रिफॉर्म है, बिकॉज देखिए जैसे मैंने आपको बताया है कि काफ़ी जगह पॉस नहीं है, लेकिन आजकल क्यू आर कोड लग गए हैं, राइट।
हम्म। क्यूआर कोड।
तो यदि क्यू आर कोड लगे हैं और यदि इस पर क्रेडिट लाइन भी चलने चालू हो गई तो उससे बड़ा कस्टमर को कंफर्ट क्या हो सकता है। तो मेरे हिसाब से आप देखेंगे अगले दो तीन से तीन साल में क्रेडिट कार्ड की डिमांड भी बढ़ जाएगी और क्रेडिट कार्ड का यूसेज भी बढ़ जाएगा।
हम्म। हम्म।
और ये मतलब मैं तो बहुत उत्साहित हूँ उसको लेके, लेकिन अभी वो रुपये पे लॉन्च हुआ है, अभी बहुत सारी उसकी कंडीशंस आनी है, तो let's wait for those conditions.
और सर उसमें नॉर्मल क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन के जैसे ही अगर एमडीआर चार्जेस हो गए तो आपको लगता है कि ओवरऑल जो इकोसिस्टम बना है क्यूआर का वहाँ पे थोड़ा बहुत हर्डल हो सकता है?
देखिए अपन अभी प्रीएम्प्ट कर रहे हैं, मुझे लगता है कि जो रेगुलेटर है उनको बहुत सारी बातें पता होती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी इनिशिएटिव है, और जो हम देख रहे हैं इतने सालों से जो रिफॉर्म आते हैं वो बड़े लॉन्ग टर्म होते हैं। छोटा पेन हो सकता है शुरुआत में, बट लॉन्ग टर्म में तो आपको पता ही है कि यदि क्यू आर कोड पे क्रेडिट कार्ड चलने लग गए तो is one of the biggest reform this country will give to this world.
जी सर, आप देश में तेज़ी से बढ़ते हुए बैंकर हैं, बैंक काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। अभी जो ब्याज दरों के अंदर हमने देखा है अपवर्ड ट्रेंड शुरू हो गया, आरबीआई ने 90 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया, तो क्या आपको लगता है उसका आपके कारोबार पे, क्रेडिट ग्रोथ पे कहीं असर होगा?
देखिए यदि ब्याज बढ़ती है तो डेफिनेटली डिमांड कम होती है, लेकिन हम लोग दो साल के कोविड पीरियड से बाहर निकल रहे हैं, राइट। इतनी बड़ी पेंटअप डिमांड पेंडिंग है, सप्लाई नहीं है, राइट। कस्टमर भी हर चीज़ को ज़्यादा चाहता है अभी, बिकॉज उसको दो साल से नहीं मिल रही थी। तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में यदि यही इंटरेस्ट रेट रहेंगे तो थोड़ा ग्रोथ पे फ़र्क पड़ेगा, लेकिन शॉर्ट टर्म में मुझे ऐसा कोई बहुत बड़ा चेंज होते हुए दिख नहीं रहा है। हमारा पिछले क्वार्टर भी अच्छा था, ये क्वार्टर भी अच्छा जा रहा है, और बट लॉन्ग टर्म में तो हमें देखना पड़ेगा क्योंकि बढ़ती हुई ब्याज, और शायद वही मकसद भी होता है मॉनेटरी पॉलिसी का कि थोड़ा डिमांड को कम करना, तो उसमें कोई ख़राब बात नहीं है बिकॉज हम एक बिजनेस साइकिल में जा रहे हैं, कभी डिमांड कम होगी कभी ज़्यादा होगी, बट एक बैंक है जो बहुत लॉन्ग टर्म बनता है और हम किसी जल्दी में भी नहीं है।
महंगाई काफ़ी ज़्यादा। वक्त की कमी है तो सर आखिरी सवाल आपसे समझना चाहूँगा, अब क्या नए टारगेट्स हैं, किस तरह से आप और आगे बढ़ रहे हैं, ब्रांच एक्सपेंशन से लेके क्रेडिट ग्रोथ के क्या टारगेट लेके चल रहे हैं आप?
तो कोई टारगेट लेके नहीं चल रहे, बिकॉज मुझे लगता है कि हम अभी एक टफ पीरियड से गुजर, गुजर रहे हैं ये दुनिया। सो हम हर क्वार्टर क्वार्टर सोचते हैं और जितनी अपॉर्चुनिटी है, जितना सोचते हैं उतना काम हो जाता है। सो हम कोई एक गोल लेके नहीं भाग रहे हैं, to be very honest, right. और बैंक की जर्नी है, जितना पेशेंस से करेंगे, जितना समझदारी से करेंगे, जितनी जिम्मेदारी से करेंगे, उतना अच्छा रहेगा।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।
Thank you.